Hello friends, welcome to UPSC वाला। This is Sonia Ahuja और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं economics का चैप्टर ट्वेल्थ का first chapter, introduction to macro economics. Class twelfth जो है ना वो दो बुक्स में डिवाइडेड है, एक है introduction टू माइक्रो economics और दूसरा है introduction to macro economics. UPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से हम सिर्फ मैक्रो economics पर फोकस करेंगे बिकॉज माइक्रो में से ज़्यादा सवाल नहीं आते हैं। अब जब भी हम कोई नया टॉपिक स्टार्ट करते हैं तो आपको पता है सबसे पहले हम डेफिनेशन की बात करते हैं, राइट? कि अगर हम मैक्रो की बात करें तो let's define macro, right? However यहाँ पे I will take a detour. Why? I will show you कैसे बर्थ हुआ, कैसे ये डिवीजन आया माइक्रो economics और मैक्रो economics के बीच में, ये पहले मैं आपको समझाती हूँ। पहले सब कुछ economics के अंदर आता था, ठीक है, और फिर there happened great depression which happened because of the nature of American capitalist economy that led to birth of macroeconomics. मतलब इसके पहले तक जो भी पढ़ा जाता था या जो भी हम economics में पढ़ते थे वो था माइक्रो economics. ओके, सो मतलब कि जब जो ग्रेट डिप्रेशन में हमने सीखा उसके पहले तक हम इकोनॉमीज में जो इकोनॉमिक सब्जेक्ट में जो भी पढ़ते थे वो ज़्यादातर माइक्रो economics पे फोकस किया जाता था। ड्यूरिंग ग्रेट डिप्रेशन कुछ ऐसा हुआ जिसके कारण इकोनॉमिस्ट को रियलाइज हुआ कि शायद हम गलत फोकस uh, कर रहे हैं, maybe we need to focus on something else also, and that's what gave birth to macro economics. तो हम क्या करेंगे, फटाफट पहले हम मैक्रो और माइक्रो की डेफिनेशन समझेंगे, मतलब हम समझने की कोशिश करेंगे कि in a grand scheme of things की डिफरेंस क्या है। फिर we will dive directly into capitalist, because to understand macro economics क्यों आया आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि यहाँ क्या हुआ था। तो हम सबसे पहले छोटी सी डेफिनेशन, दो मिनट लेंगे, डेफिनेशन को डिस्कस करेंगे and will move directly into capitalism. Okay, so I am telling you that so that you don't get confuse कि माइक्रो economics पढ़ाते पढ़ाते मैडम ग्रेट डिप्रेशन में कब चली गई। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। अब एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है समझाने का कि माइक्रो और मैक्रो economics में डिफरेंस क्या होता है। मान लो मैंने आपको बोला कि ताजमहल जो एक स्ट्रक्चर है इंडिया का, बहुत ही you know known wonder of the world है। अगर मैं आपको बोलूं कि आप मुझे एक पेपर लिख के दो जिसमें आप मुझे समझाओ कि ये ताजमहल क्या है फॉर अ पर्सन जिसको ताजमहल के बारे में कोई आइडिया नहीं है, ठीक है, जीरो अंडा, आज पैदा हुआ है, कुछ नहीं पता, ठीक है। तो आप क्या करोगे, सबसे पहले तो आप उसको ये बताओगे भाई कि ताजमहल जो है वो किसने बनाया है, कब बनाया था, समय की बात करोगे। देन आप उस पर आओगे, उसको दूर से जूम आउट करके देखोगे कि भाई आगरा में है, है ना, ये हमें पता है। अच्छा, उसके पास में से ऐसे नदी जा रही है, ओके, इतने उसमें you know स्तंभ हैं, ये इस तरीके का बना हुआ है, साइड में यहाँ पे ये मस्जिद बनी हुई है, मॉस्क या जो भी है। उसके अलावा आप बताओगे कि देखो कैसे सामने एक रास्ता है, यहाँ पे एक पानी की बॉडी है, ओके, इस तरफ और इस तरफ दोनों तरफ ये बना हुआ है लाल कलर का। And then you will talk about how it is square, ठीक है। तो जब आप बात कर रहे हो आगरा ताजमहल की, जब आप किसी ऐसे इंसान को समझाने की कोशिश कर रहे हो कि आ, जिसको कोई आइडिया नहीं ताजमहल के बारे में, तो आप स्टार्ट करोगे यहाँ से, राइट। बट एक बहुत डिटेल्ड अगर पेपर आपको लिखना हो तो फिर आपको उसके पास जाना पड़ेगा जूम करके, क्योंकि ताजमहल की खासियत तो उसकी नक्काशी में ही है ना। तो then you will zoom in on each area of the you know building and you will talk, you will go in focus कि ये किस टाइप की नक्काशी है, ये किस टाइप का मटेरियल है इस दीवार पे, राइट। ऐसा ही कुछ डिफरेंस माइक्रो और मैक्रो में भी है। जब हम आ, बात करते हैं मैक्रो economics की, तो मैक्रो economics दूर से इकोनॉमी को देखता है। मतलब क्या, सारी इकोनॉमी को एज अ वन यूनिट देखता है। इंडिया की पूरी इकोनॉमी उसके लिए एक सिस्टम है और उसमें कई सारे एक्टर्स हैं जो एक दूसरे से डील करते हैं। तो जो भी लोग गुड्स और सर्विसेज को कंज्यूम कर रहे हैं वो सारे एक ग्रुप बन जाता है कंज्यूमर का। जो भी गुड्स सर्विस को प्रोड्यूस कर रहे हैं वो एक ग्रुप बन जाता है प्रोड्यूसर्स का, राइट। सारे रिसोर्सेज एक साथ हो जाते हैं। जब हम मैक्रो की बात करते हैं तो हम कैसे सेक्टर्स की बात करते हैं, पूरा पूरा प्राइमरी सेक्टर, इवन तो उसमें कितनी सारी चीज़ें आती है, राइट, पूरा tertiary sector, secondary sector and so on. तो मैक्रो इज जब आप इकोनॉमी को दूर से देखते हो, हर इकोनॉमी एक यूनिट बन जाती है, हर इकोनॉमी अपने आप में एक सिस्टम होता है। पर जब हम माइक्रो economics की बात करते हैं ना, तो हम इकोनॉमी में घुस के उसके इंडिविजुअल यूनिट्स जो है, जो लोग हैं उसमें काम कर रहे हैं, उनके ऊपर ज़्यादा फोकस करते हैं। तो जब आप एक हाउस होल्ड पे फोकस करो कि ये एक घर कैसा चल रहा है, ये एक प्रोडक्ट कैसा चल रहा है, करेंसी कौन सी चल रही है, कैसे चल रही है, जब आप इंडिविजुअल लेवल पर बात करते हो, एक एक इंसान को, एक एक कंज्यूमर की बात करते हो, तब आप उसको माइक्रो economics बोलते हो, राइट। माइक्रो मीन्स छोटा। So when we are talking about individual person, household income, household consumption, एक घर में कितना कंजम्पशन हो रहा है, एक घर के लिए जीने के लिए क्या क्या, एक घर को नॉर्मली चलने के लिए क्या ज़रूरत है, जब हम वो सारी चीज़ें डिस्कस करते हैं तो वो माइक्रो economics में आती है। पर जब हम पूरी इकोनॉमी की बात करते हैं एज अ होल, तब हम मैक्रो की बात करते हैं, ठीक है। सो इसीलिए you can always remember it कि अगर आप किसी इकोनॉमी को आ, बहुत करीब से देख रहे हो with a you know lens like this, then we are talking about micro. But आप किसी चीज़ को बहुत दूर से देख रहे हो and you have to put binoculars to understand कि ये कैसे फंक्शन कर रहा है, when something is very far away, so that is macro. This helps me to remember कि माइक्रो और मैक्रो में क्या फ़र्क होता है। ये एक एग्जाम्पल है सिर्फ समझने के लिए कि इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, पर एक्चुअली हम उसकी डेफिनेशन अब पढ़ेंगे। तो सबसे पहले माइक्रो मैक्रो economics जो है, it focuses on performance of economies. किस पे फोकस करता है कि इंडिविजुअल इकोनॉमीज जो है, जैसे इंडिया की इकोनॉमी, ऑस्ट्रेलिया की इकोनॉमी, यूएस की इकोनॉमी, वर्ल्ड की इकोनॉमी या फिर साउथ एशिया की इकोनॉमी, ये इंडिविजुअल इकोनॉमी का परफॉर्मेंस कैसा है, क्या इकोनॉमी ऊपर चढ़ रही है, नीचे गिर रही है, उसमें हम इंडिविजुअल बात नहीं करते, ठीक है। उसके अलावा हम बात करते हैं इकोनॉमिक आउटपुट की कि भाई टोटल कितना इकोनॉमिक आउटपुट हुआ है, मतलब कितना प्रोडक्शन हुआ है पूरी एक कंट्री में, एक फिक्स्ड एरिया में, बड़े एरिया में। हम बात करते हैं इन्फ्लेशन की, इंटरेस्ट रेट की, फॉरेन एक्सचेंज की, बैलेंस ऑफ पेमेंट की, कैसे हम गरीबी दूर कर सकते हैं। अब यहाँ एक गरीबी की बात, एक गरीब इंसान की बात नहीं हो रही है, पूरे देश की गरीबी की बात हो रही है। सोशल इक्वालिटी की बात करते हैं, सस्टेनेबल ग्रोथ की बात करते हैं, मॉनेटरी एंड फिस्कल पॉलिसीज की बात करते हैं। तो अभी तक हमने क्लास नाइन्थ से लेकर अभी तक जो भी हमने पढ़ा है वो सब ज़्यादातर मैक्रो economics में आता है। माइक्रो economics में किस चीज़ की बात होती है? Micro economics is the study of individuals. एक एक इंडिविजुअल हाउस होल्ड या फर्म के बिहेवियर और वो कैसे अपने रिसोर्सेज जो उसके पास हैं, पैसे हो गए या फिर नेचुरल रिसोर्सेज हो गए, वो एक इंसान, एक सिंगल हाउस होल्ड, एक सिंगल घर या एक पर्सन या एक कंपनी अपने पास जो उनके पास पैसे हैं, रिसोर्सेज है, उसको वो कैसे इस्तेमाल करती है, क्या डिसीजंस लेती है, क्या चीज़ों का इम्पैक्ट पड़ता है उनके डिसीजन लेने में कि वो क्या प्रोड्यूस करेंगे, क्या नहीं प्रोड्यूस करेंगे, क्या कंज्यूम करेंगे, क्या नहीं कंज्यूम करेंगे, उस सब के बारे में जब हम पढ़ते हैं तो उसे हम माइक्रो economics बोलते हैं। So now that you have understood, ये बिल्कुल हम इसके बारे में और पढ़ेंगे आगे, बट ये मैंने आपको एकदम जो बोलते हैं ना बेसिक डिस्टिंक्शन बताया है माइक्रो और मैक्रो के बीच में। अब इसकी डेप्थ में जाने से पहले हम समझेंगे कि मैक्रो economics जो अब हम पढ़ने वाले हैं, क्योंकि क्लास ट्वेल्थ का जो ये मैक्रो economics का बुक है इसमें छः चैप्टर है and it completely talks about macro economics. तो हम जानने की कोशिश करेंगे कि एग्जैक्टली बर्थ कब हुआ था मैक्रो economics का। तो उसके लिए we will have to go back and learn a little bit about capitalism क्या होता है, पूंजीवादी सोसाइटी जो होती है वो कैसी होती है, उसके क्या फीचर्स होते हैं और ऐसा क्या हुआ था अमेरिका में जिसके कारण ग्रेट डिप्रेशन आया था। Okay, so that all we will understand first, then we'll come back to macroeconomics. Okay, so now let's understand what is a capitalist country. Definition में जाने से पहले एक बार we let's let's understand होता क्या है कैपिटलिज्म।
और सोशलिज्म। देखो, हम सबको पता है कि रिसोर्सेज चाहिए होते हैं इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए। रिसोर्सेज क्या हो सकते हैं? They can be इधर लैंड और वाटर और मिनरल्स या मनी, कैश, बिल्डिंग, लैंड, है ना। ऑल दीज चीज़ें, पूंजी जिसे हम बोलते हैं, assets, they are these plus the natural resources together what we call as resources, right. तो रिसोर्सेज चाहिए होते हैं इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए। अब कैपिटलिज्म में क्या होता है, ये resources are owned by private individuals. जिसके पास ज़्यादा पैसा है वो अब वो प्राइवेट प्रॉपर्टी की तरह इन रिसोर्सेज को खरीद सकता है, जमा कर सकता है, ग-, कोई लिमिट नहीं है। वही सोशलिज्म में resources are controlled by state. यहाँ पर रिसोर्सेज जो है वो गवर्नमेंट कंट्रोल करती है। ये एक one of the main difference होता है। कैपिटलिज्म में होता है what we call as privatisation, है ना। तो ये one of the key difference है कि रिसोर्सेज कौन कंट्रोल कर रहा है। अब क्या होता है ना, रिसोर्सेज जो इंसान कंट्रोल करता है, उसके बाद आती है लेबर, जो उस पर अपना लेबर लगाती है, और फिर आउटपुट आता है। अब लेबर एक कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में this also is provided by private individual. Private individuals sell their labour. Same goes here also. यहाँ पे भी लोग अपनी लेबर प्राइवेट इंडिविजुअल्स ही बेच रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर भी इंसान अपनी लेबर बेच रहा है, यहाँ पर भी इंसान अपनी लेबर बेच रहा है। पर जब आउटपुट की बारी आती है तो क्या चीज आउटपुट होगा, what will be the output, how much, कितना आउटपुट होगा, कितनी चीज प्रोड्यूस होगी, वो किस प्राइस पे बिकेगी, ये सब मार्केट डिसाइड करता है, मतलब कि कंज्यूमर। अगर किसी चीज की डिमांड है तो प्राइवेट इंडिविजुअल्स उसको यूज करेंगे, क्योंकि प्राइवेटाइजेशन है तो प्राइवेट इंडिविजुअल्स उस डिमांड को पूरा करने के लिए कंज्यूमर के लिए गुड्स बनाएँगे और वो डिसाइड करेंगे कि कितना प्रोड्यूस होगा, कब प्रोड्यूस होगा और क्या उस प्राइस पे वो बेचा जाएगा, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, एक चीज जो इसमें डिफरेंस होती है वो है, लेट्स टॉक अबाउट कि इसका काउंटर पार्ट सोशलिज्म में क्या होता है। सोशलिज्म में output is again controlled by the government. तो गवर्नमेंट क्या डिसाइड करती है, गवर्नमेंट डिसाइड करती है कि what will be produced, how much, और कितने प्राइस पे बिकेगा। और जो इंडिविजुअल्स हैं जो कि मतलब कंज्यूमर के लिए, डिमांड के लिए जो बना रहे हैं, जो प्रोडक्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं, उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है, उन्हें गवर्नमेंट की गाइडलाइंस माननी पड़ेगी। तो गवर्नमेंट अगर बोल रही है कि भाई आप एक्स चीज़ पैदा करोगे, उसको वाई प्राइस पे बेचोगे और इतना ही प्रोड्यूस करोगे, इसी क्वालिटी का प्रोड्यूस करोगे और यहीं बेचोगे, तो आपके पास कोई चॉइस नहीं है। तो आप क्या करोगे, जो गवर्नमेंट बोल रही है वैसा करोगे अपना। तो आपके पास ना कमी होती है, आप इनोवेट नहीं कर सकते, ठीक है, आप नया तरीका नहीं ढूंढ सकते किसी चीज़ को करने का। यहाँ पे क्या है ना, आपको पता है हर कोई मार्केट में एंटर कर सकता है फ्रीली, ठीक है। तो मान लो कि डिमांड है, है ना, और हम देख रहे हैं कि मार्केट में जो चीज़ है वो मान लो एप्पल है, एप्पल बिक रहा है टेन रुपीज़ पर। अब किसी नए बंदे को इस मार्केट में घुसना है तो उसने बोला कि मैं कुछ ऐसा नया इनोवेशन करूँ कि उस इनोवेशन से मैं नौ की जगह आठ, दस की जगह नौ रुपये में ये एप्पल बेच दूँ। तो व्हाट विल हैपन देन, क्योंकि डिमांड है और उसने उसका प्राइस कम कर दिया, इसलिए इस बंदे का जो मटेरियल है वो ज़्यादा बिकेगा और जो बंदा दस रुपये में बेच रहा था उसको उसकी कम बिक्री होगी, राइट। और उसको कहीं ना कहीं अपने आप को नौ रुपीज़ पे लाना पड़ेगा अगर if he wants to sell. तो ऐसे करके कंपटीशन काफ़ी होती है कैपिटलिज्म में, फ्री कंपटीशन और इनोवेशन, नए तरीके, इंटरप्रेन्योरशिप, नए नए बिजनेस खुलते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट बिल्कुल टांग नहीं डालती है economics में, इकोनॉमी में कि इकोनॉमी कैसी चल रही है। गवर्नमेंट बोलती है जिसको जो करना है करो, बस हमको टैक्स बराबर देते रहो और ये बेसिक स्टैंडर्ड मेंटेन करो कि भाई किसी को धोखाधड़ी नहीं देना, लॉ ऑर्डर मानो, ठीक है, और उसके अलावा जो करना है करो, हमको कोई मतलब नहीं है। और वहीं सोशलिज्म बोलता है कि हम बताएंगे, गवर्नमेंट बताएगी आपको, गवर्नमेंट सब कुछ कंट्रोल करती है, सारी प्रॉपर्टी गवर्नमेंट की होती है, गवर्नमेंट डिसाइड करती है क्या कब कैसे बनेगा, कितना आउटपुट होगा, कहाँ बिकेगा, कैसे होगा। तो यहाँ पे ना कोई फ्रीडम नहीं है, इसीलिए कई बार ना इनोवेशन धक्का खा जाता है यहाँ पे। सोशलिस्ट इकोनॉमी की जो बुरी बात है, जो नेगेटिव एस्पेक्ट है सोशलिस्ट इकोनॉमी का, वो ये है कि यहाँ पे इनोवेशन नहीं हो पाता है, क्योंकि इनोवेशन के लिए फ्रीडम चाहिए। पर लेकिन क्या है सोशलिस्ट इकोनॉमी के पास में? सोशलिस्ट इकोनॉमी इज वेलफेयर, मतलब कि एक कैपिटलिस्टिक सोसाइटी में क्योंकि जो फ्री है आने के लिए, जो डिमांड आ रही है वो पूरी होगी, तो इसलिए गवर्नमेंट का कंट्रोल नहीं होता है। तो जो लोग गरीब होते हैं उनका और गरीब हो जाना होता है, मतलब because of the situation, because of greed, कुछ लोगों की ग्रीड के कारण कैपिटलिज्म में जैसे जब कैपिटलिज्म बढ़ता है तो लोगों की ग्रीड बढ़ जाती है कि और पैसा कमाया जाए, और पैसा कमाया जाए, और उस चक्कर में वो क्या करते हैं, they squeeze money out of the poor, और गवर्नमेंट कुछ नहीं कर सकती। ठीक है, गवर्नमेंट के पास वेलफेयर जितना कंट्रोल, वो कुछ भी, ये economics का जो चक्कर है, जो इकोनॉमी का प्रोसेस है, उसमें कुछ भी नहीं कर सकती है ताकि गरीब लोगों का वेलफेयर हो सके। ठीक है, तो कैपिटलिस्ट सोसाइटी में each one is on their own. ठीक है, अगर आप मतलब सब अपने अपने हाल पे रहते हैं कि जैसे आपको मैनेज करना है मैनेज करो, गवर्नमेंट कुछ नहीं कर सकती। ऑफकोर्स गवर्नमेंट्स चलाती है, पर इतना गवर्नमेंट्स वेलफेयर करती है कैपिटलिस्ट सोसाइटी में भी, पर बहुत लिमिटेड होता है। वो इतना आगे बढ़कर मतलब कि वो जैसे क्या सोशल सिक्योरिटी दे सकती है। एक कैपिटलिस्ट गवर्नमेंट क्या करेगी, अगर उसको पता है कि कोई पावर्टी में रह रहा है तो वो क्या करेगी, वो उस इंडिविजुअल इंसान को पैसा दे सकती है कि हम तुमको you know subsidy दे रहे हैं। बट एक सोशलिस्ट गवर्नमेंट क्या करेगी, वो पूरी इकोनॉमी को ही धीरे कर देगी, जस्ट सो that जितने गरीब लोग हैं उनको सब कुछ कुछ मिल सके। तो ये सोशलिस्ट इकोनॉमी का पॉजिटिव है कि वहाँ भले इनोवेशन नहीं होता, काम स्लो होता है, गवर्नमेंट सब कुछ कंट्रोल करती है, लेकिन वहाँ पे वेलफेयर हो जाता है। और कैपिटलिस्ट सोसाइटी में वेलफेयर नहीं हो पाता है, लेकिन पैसा बहुत कमाया जाता है, because innovation है, नई नई चीज़ें आती, कंपटीशन है, बेस्ट प्रोडक्ट मिल के बन के आता है। अब दोनों के नेगेटिव पता है क्या है, दो कुछ समय के बाद दोनों सोसाइटी, दोनों कैपिटलिज्म और सोशलिज्म, दोनों में ही इश्यूज आने लग जाते हैं। सोशलिज्म में यूजुअली क्या इशू आया, हमने देखा है जिस जिस कंट्री ने सोशलिज्म फॉलो किया है वहाँ पे आफ्टर अ वाइल करप्शन आ जाता है गवर्नमेंट में। और अगर गवर्नमेंट में, क्योंकि गवर्नमेंट सब कुछ कंट्रोल कर रही है, तो अगर गवर्नमेंट में करप्शन आ जाता है तो वो कन्वर्ट हो जाती है, या तो नॉर्थ कोरिया जैसे हो जाती है बिल्कुल, you know, एक ही गवर्न, जो गवर्नमेंट का लीडर है उसके पास सारा पैसा है और बाकी सब गरीब भूखे मर रहे हैं, या तो फिर रशिया की तरह ओलिगार्की हो जाती है कि जो गवर्नमेंट के करीब हैं लोग उनको पास बहुत पैसा होता है लेकिन बाकी पूरा कंट्री गरीब होता है। और ऑन द अदर हैंड अगर कैपिटलिस्ट सोसाइटी बहुत ज़्यादा आगे जाती है ना, तो जो लोग बोलते हैं ना, एक स्वीडिश में एक कहावत है, मैनी वांट्स मोर, ओके, जिसके पास ऑलरेडी ज़्यादा होता है ना उसको और ग्रीड होती है ज़्यादा की। तो कैपिटलिस्ट सोसाइटी में क्या होता है कि जो ओनर्स होते हैं ना, जो प्राइवेट प्रॉपर्टी को ओन करते हैं, वो ग्रीडी हो जाते हैं और कोशिश करते हैं और कैसे कमाया जाए, और कैसे इनोवेशन करा जाए, और कैसे कट कॉस्ट कट की जाए ताकि हम और पैसा कमा सके। और उसके कारण उन कंट्रीज़ में कुछ लोग भयंकर अमीर हो जाते हैं और कुछ लोग भयंकर गरीब हो जाते हैं। जैसे we have seen US, US में इस वक्त कई सारी ऐसे एरियाज हैं यूएस के जो इंडिया से, मतलब जिसको लोग बोलते हैं कि थर्ड वर्ल्ड कंट्री जैसे सिचुएशन हो गई, Detroit and all that, but at the same time people like Jeff Bezos, Elon Musk also exist in US, right. मतलब दुनिया के सबसे अमीर लोग भी यूएस में एग्जिस्ट करते हैं और सबसे गरीब लोग भी यूएस में एग्जिस्ट करते हैं। ये ग्रीड जो है ये कैपिटलिज्म का सबसे नेगेटिव फॉर्म है। और क्योंकि यहाँ पे गवर्नमेंट फिर भी संभाल सकती है तो संभाल लेती है, लेकिन यहाँ पे गवर्नमेंट कुछ नहीं कर सकती। ओके, तो ये हो गया main difference between कैपिटलिज्म एंड सोशलिज्म, ठीक है। एक ये आपको मैंने ऑन अ लार्जर स्केल समझाने की कोशिश करी कि फ़र्क क्या होता है इन दोनों सोसाइटीज़ में। आपने देखा था कि इंडिया जो है वो मिक्स इकोनॉमी फॉलो करती है। मिक्स मतलब क्या, वो कुछ सोशलाइजेशन से, सोशलिज्म से भी ले, लेती है और कुछ कैपिटलिज्म से भी लेती है। क्या हमने देखा कि बहुत सारे एरियाज हैं जहाँ पे India is a socialist economy, क्योंकि वो क्या करते हैं, गवर्नमेंट बहुत सारे रिसोर्सेज कंट्रोल करती है, कई सारे ऐसे वेलफेयर में बहुत काम करती है, अ, उसके अलावा कई सारे ऐसी फैक्टर्स हैं या कई सारे सेक्टर्स हैं जिसको कम्प्लीटली कंट्रोल करके रखती है, जैसे रेलवे हो गया, वाटर हो गया। वहीं कैपिटलिस्ट सोसाइटी के भी कुछ हमारे अंदर फीचर्स हैं कि हमारे प्राइवेट प्रॉपर्टी अलाउड है, इसलिए यहाँ पे कुछ लोगों के पास बहुत प्रॉपर्टी है लेकिन कुछ लोगों के पास नहीं है। सिमिलरली क्योंकि कैपिटलिस्टिक सोसाइटी है थोड़ी बहुत पार्शियली, इसलिए इनोवेशन भी होता रहता है, डेवलपमेंट होता रहता है। डेवलपमेंट सोशलिस्ट इकोनॉमी में थोड़ा स्टैग्नेट हो जाता है, थोड़ा सा कम होता है, क्योंकि आपके पास मानो ना, अगर आपको पता है कि आप क्या चीज़ बनाने वाले हो, आपको क्या अलाउड है कि बस मुझे यही बनाना है, इतने ही पैसे में बनाना है, इतना ही बेचना है और इसी तरीके से बनाना है, तो आप क्यों काम करोगे? अगर मैं कोई नई चीज़ इन्वेंट कर रही हूँ और मुझे पता है कि कैपिटलिस्ट सोसाइटी में अगर मैंने वो चीज़ इन्वेंट करी तो मुझे खूब पैसे मिलेंगे, पर वहीं अगर मैंने सोशलिस्ट कंट्री में कुछ इन्वेंट करा तो उसका सारा पैसा सरकार ले लेगी, मुझे कुछ नहीं मिलेगा। तो जब करके भी, इनोवेट करके भी मुझे कुछ नहीं मिलना तो मैं क्यों इनोवेट करूँगा? ऑब्वियसली बात है ना, मैं कुछ नया क्यों बनाऊँ जब मुझे पता है मुझे उसका कोई फायदा ही नहीं मिलने वाला है। तो this is the problem of socialist economy. तो ये एक मेन डिफरेंस है। नाउ लेट्स अंडरस्टैंड कि कैपिटलिस्ट कंट्री कैसे होती है। Capitalist economy is a economic system governed by capitalist. कौन है ये कैपिटलिस्ट? जिनके पास कैपिटल क्या होती है? पूंजी, राइट, असेट। तो कैपिटलिस्ट नाम दिया गया है उन लोगों का जिनके पास बहुत सारे रिसोर्सेज होते हैं, बहुत सारे एसेट्स होते हैं, जिनके पास मीन्स ऑफ प्रोडक्शन ज़्यादा होते हैं इकट्ठा, क्योंकि प्राइवेटाइजेशन है इसलिए सोसाइटी बनी ही इस तरीके से होती है कि कुछ लोगों के पास बहुत पैसा होता है, बहुत रिसोर्सेज होते हैं और कुछ लोगों के पास नहीं होते। तो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी क्या होती है? ये एक ऐसी इकोनॉमिक सिस्टम है जो गवर्न किया जाता है उन लोगों द्वारा जिनके पास बहुत पैसा हो, whereas means of production and distribution are privately और कॉर्पोरेटिवली ओन्ड। मतलब कि मीन्स ऑफ प्रोडक्शन की जिससे प्रोडक्शन किया जाता है, जो भी चीज़ों का इस्तेमाल करके उत्पाद किया जाता है गुड्स और सर्विसेज का, उसको और वो कौन सा प्रोडक्शन होगा और वो कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगा, ये सब प्राइवेट इंडिविजुअल या फिर कॉर्पोरेट्स डिसाइड करती हैं। ये एक कैपिटलिस्ट सोसाइटी होती है, ठीक है। It is primarily run by the price mechanism, ठीक है। प्राइस मैकेनिज्म मतलब क्या? सब कुछ इस बात पर डिपेंड करता है कि प्राइस क्या है किसी चीज़ का। प्राइस इज व्हाट डिफाइंस, मतलब कि अगर जैसे कोई चीज़ है वो अगर बहुत महंगी है, उसका प्राइस बहुत हाई है, तो जो कैपिटलिस्ट हैं वो इसमें इन्वेस्ट करेंगे, अपना पैसा डालेंगे, और क्योंकि प्राइस हाई है तो डिमांड भी हाई होगी, तो उस डिमांड को पूरा करने के लिए सप्लाई करेंगे, सप्लाई को इंक्रीज करेंगे, है ना। और अगर प्राइस किसी चीज़ का कम है फॉर वट एवर रीज़न, तो उसकी डिमांड भी कम होगी, तो वो लोग उसका सप्लाई फिर नहीं करेंगे। मतलब कि एक कैपिटलिस्टिक सोसाइटी में सब कुछ प्राइस के ऊपर बेस्ड है। एक तरीके से वो बोलते हैं ना, पैसा फेंक तमाशा देख, उस टाइप की सिचुएशन है। आप जहाँ पैसा फेंकोगे वो चीज़ होगी, जहाँ पैसा नहीं है वहाँ कुछ नहीं होगा। सो, इसको हम एक और जो होते हैं, there is no interference from government, मतलब गवर्नमेंट का काम सिर्फ ये होता है कि वो इंटरनेशनल लॉ देखती है कि भाई देश के बाहर के साथ हमारे कैसे कैसे रिश्ते, रिश्ते हैं, वो लॉ एंड ऑर्डर देखती है, वो ऐसे बताती है कि भाई ये मिनिमम लेवल है, आप ये नहीं कर सकते, ये धोखाधड़ी नहीं कर सकते, मर्डर नहीं कर सकते, वाला। वो लॉ एंड ऑर्डर देखती है। वो बिजनेस के बेसिक रूल्स भी बना देती है कि भाई आप बिजनेस कर रहे हो तो आप ये नहीं कर सकते, ये नहीं कर सकते, बट उसके अलावा बाकी सब लेजे फेयर, मतलब फ्री, जिसको जो करना है करो। तो उसे हम एक कैपिटलिस्ट सोसाइटी बोलते हैं। Now the role of government is to maintain law and order only. तो एक कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में गवर्नमेंट का काम सिर्फ होता है कि उसे कानून देखना होता है कि कानून व्यवस्था कैसी चल रही है। The economy's main motion is earn profit. हर कोई बस एक ही काम करना चाहता है, पैसे कमाना चाहता है, वही सबका मोटिव होता है और, और कोई चीज़ मैटर नहीं करती है। This economy structure is also known as free market. इसलिए हम बोलते हैं ना अमेरिका को the country of freedom, it comes from here because a market जिसमें गवर्नमेंट इंटरफेयर नहीं करती उसे फ्री मार्केट कहा जाता है। Example of capitalistic economies is Hong Kong, Singapore, Canada, UAE, Ireland, US, all these are prime examples of. पर डिक्लाइन जो हम देख रहे हैं वो हम यूएसए में ही देख रहे हैं। कई सारी कैपिटलिस्ट कंट्रीज इस वक्त अच्छा कर रही है, बट इट्स अबाउट टाइम, मतलब कुछ टाइम बाद जैसे सोशलिस्ट इकोनॉमीज गिरती है, बल्कि सोशलिस्ट इकोनॉमीज मेरे हिसाब से जल्दी गिरती है, but capitalist economies fall hard, मतलब वो, वो गिरना चालू होती है तो फिर कुछ नहीं बचा सकते। That's how I see it, but you can have different. एक बात का ध्यान रखना, ये बहुत ही मोट-, बहुत ही, अम, कंट्रोवर्शियल बोल सकते हो या ओपिनियनेटेड टॉपिक है कि भाई कैपिटलिज्म अच्छा होता है या सोशलिज्म अच्छा होता है। इंडिया में क्योंकि हम शुरू से मिक्स इकोनॉमी रहे हैं तो हमारे यहाँ दोनों इकोनॉमी, दोनों टाइप की वैल्यू की जाती है। बट अगर आप किसी कैपिटलिस्ट सोसाइटी में जाओगे तो दे हेट सोशलिस्ट, और सोशलिस्ट इकोनॉमी में जाओगे तो they hate capitalism. And the truth is there are some positives to both, there are negatives to both. तो I do like welfare economy, socialist economy, but जहाँ जहाँ पे भी सोशलिस्ट इकोनॉमी फॉलो की गई है, जैसे China, Russia, they haven't been very successful. And जो, जो सोशलिस्ट इकोनॉमी फॉलो करने के बाद गवर्नमेंट के पास बहुत ज़्यादा ताकत आ जाती है और वो यू नो अब्यूज़ करने लग जाती है अपनी पावर को, ये उसका एक सबसे नेगेटिव एस्पेक्ट है। पर that is not what socialism is. Socialism का एप्लीकेशन ख़राब बहुत देखा है हमने, बट उनकी वैल्यूज़ ख़राब नहीं है, क्योंकि उनका ये कहना है लार्जली सोशलिज्म का ये कहना है कि जो रिसोर्सेज अर्थ पे हैं ये सब सबके हैं, किसी एक के नहीं हो सकते। तो प्राइवेटली आप किसी एक इंसान को नहीं बोल सकते कि ये पूरा धरती उसका हो, क्योंकि हमें अपने पूर्वजों से ये पूरी धरती सबको मिली है, ठीक है। तो इस धरती पर जितना मेरा हक है उतना ही इलॉन मस्क का भी हक है, जितना मेरा हक है आपका हक है, उतना ही जेफ बेजोस का भी हक है। तो ऐसा क्यों कि उसके पास ज़्यादा पावर है मेरे पास कम है? तो एक वो उस पॉइंट ऑफ व्यू से आता है, आ, पर अगेन उसका इम्प्लीमेंटेशन ख़राब होता है, क्योंकि हमारे पास हमने देखा है गवर्नमेंट में भी at the end of the day power सिर पे बैठ ही जाता है। तो it's a opinionated topic, just bringing that up. तो कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं कैपिटलिज्म के। गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस नहीं होता है, प्रॉफिट मोटिव होता है, प्राइवेट प्रॉपर्टी होती है, ठीक है, फ्रीडम होती है ओनरशिप की, जो बिक रहा है वो खरीदा जा सकता है, फ्लेक्सिबिलिटी होती है लेबर मार्केट में। फ्लेक्सिबिलिटी मतलब क्या कि आपको फ्रीडम होती है, आप कहाँ जाके कहाँ काम कर सकते हो, कितने में अपनी लेबर बेच सकते हो। प्लस जो खरीदने वाला होता है लेबर, उसको भी फ्लेक्सिबिलिटी होती है कि वो किसी को भी हायर कर सकता है किसी भी तरीके की, मतलब लेबर मार्केट में बहुत फ्लेक्सिबिलिटी होती है। कंज्यूमर सोवरेनिटी होती है, मतलब कि जो कंज्यूमर है, जो कि आपका बोलते हैं ना गिराक, वो भगवान है, उसको हम कंज्यूमर सोवरेनिटी बोलते हैं। फ्रीडम ऑफ इंटरप्राइज, आप कभी भी कोई सी भी कैसी भी इंटरप्राइज खोल सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर इंडिया में अगर आप जाओगे कुछ खोलने के लिए, let's say iron and steel की इंडस्ट्री या कॉटन इंडस्ट्री या कुछ भी, तो आपको बहुत सारे you know loops से जाना पड़ेगा अगर आपको कोई बड़ी इंडस्ट्री खोलनी है। स्पेशली अगर आपको से राइट now अगर अपनी पर्सनल रेलवे खोलनी है तो आप नहीं खोल सकते हो। पर कैपिटलिस्ट कंट्री में ऐसा कुछ नहीं है, जो खोलना है जिसको खोलना है, अगर दम है तो खोल सकते हो। Price mechanism, price mechanism is कि प्राइस डिसाइड होता है बाय डिमांड एंड सप्लाई, मतलब कि आ, अगर किसी चीज़ का डिमांड है तो उसका आ, किसी चीज़ का डिमांड है और सप्लाई बहुत कम है तो उसका प्राइस ऊपर जाएगा and nothing can happen, and that's how people have to live with it. India या सोशलिस्ट कंट्री में ऐसा होता है कि क्योंकि वो सीलिंग में फिक्स कर देते हैं कि ये चीज़ का प्राइस इससे ऊपर नहीं जा सकता, बट कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में सब कुछ चल रहा है, अगर मिल रहा है तो, अगर डिमांड ज़्यादा है और नहीं अवेलेबिलिटी है तो price can go to roof. इसलिए कई बार बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें अमेरिका में बहुत महंगी हो जाती है। For example insulin is one of the thing जिसकी बहुत बात होती है, या एड्स की जो दवाई होती है उसका प्राइस एकदम से बढ़ा दिया था। So great depression was basically जब एक डिप्रेशन क्या होता है, जब एक इकोनॉमी कोलैप्स हो जाती है, मतलब कि उसमें जो सिस्टम है इकोनॉमी का, जब कि लोगों के को कुछ चीज़ें चाहिए, उसकी कुछ डिमांड होती है, उसके ऊपर कुछ कमोडिटीज़ बनती है, सप्लाई होती है और कुछ प्राइस फिक्स होता है, तो ये इकोनॉमी का जो साइकिल होता है ना, ये कोलैप्स हो गया। So this was one of the most you know biggest recession in modern history that we know about. Recession मतलब कि जब इकोनॉमी को बहुत गिरने लग जाती है उसे हम रिसेशन बोलते हैं। तो इस क्या हुआ, ये स्टार्ट हुआ यूनाइटेड स्टेट में जो कि एक कैपिटलिस्ट इकोनॉमी थी, and it's had a cascading effect. मतलब क्या, डोमिनो इफेक्ट या कास्केडिंग इफेक्ट होता है कि एक गिरा और उसके पीछे बाकी सारे भी गिरते गए गिरते गए। जो ये ग्रेट डिप्रेशन है ये दो अक्टूबर ट्वेंटी नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में जब स्टॉक मार्केट गिरा था यूनाइटेड स्टेट्स का, तब हुआ था। तो stock market is basically companies, जब उन्हें ऑफकोर्स हर कंपनी को काम करने के लिए पैसा चाहिए होता है, तो कंपनीज क्या होती है, पब्लिक हो जाती हैं और वो, वो लोगों से अपने कंपनी का कुछ छोटा परसेंटेज उनको दे के, अ, उनसे पैसे ले लेती है, उस पैसे को कंपनी में लगाती है और फिर जितना परसेंटेज वो देती है उस कंपनी का, उतना परसेंटेज में जो प्रॉफिट हुआ है उस पैसों से वो डिविडेंड के थ्रू वापस दिया जाता है, उसे हम स्टॉक मार्केट बोलते हैं। Sorry, so, uh, this is what happened. जो स्टॉक मार्केट था यूनाइटेड स्टेट्स का वो गिर गया। क्यों गिरा? So this is something called laissez faire. Laissez faire is, it's a French word which literally means allowed to do. Allowed to do as in laissez faire, मतलब free to do whatever they want. तो क्योंकि यूएस में लेजे फेयर एक तरीके की पॉलिसी थी, उसके कारण क्या हुआ कि लोग जो थे, बहुत अमीर लोग, rich got richer and while poor got poorer. हमने पहले ही बात करी थी कि कैपिटलिस्ट सोसाइटी में ऑफ्टन ये होता है कि अमीर लोग और अमीर होते जाते हैं, गरीब लोग और गरीब होते जाते हैं, क्योंकि इकोनॉमिक रिसोर्सेज के साथ पैसे आते हैं और पैसा बहुत पावरफुल होता है कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में। तो American businesses were producing more and more while people were buying less and less. क्या हो रहा था, बिजनेसेस जो थे ना वो बहुत सारा प्रोडक्शन कर रहे थे, लेकिन लोग उतना खरीद नहीं रहे थे। बिजनेसेस क्या करते हैं, वो कितना, अब इंडिया जैसे या किसी सोशलिस्ट सोसाइटी में क्या होता है कि आप कितना क्या प्रोड्यूस करोगे ये डिपेंड करता है कि गवर्नमेंट क्या बोलेगी, और गवर्नमेंट क्या बोलती है कि जितनी ज़रूरत है उतना प्रोड्यूस करो, राइट। तो लेकिन क्योंकि कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है, everyone is free to do whatever they want, right. तो एक्सपेक्टेशन में कंपनीज ने बिजनेसेस में बहुत प्रोड्यूस किया, खूब प्रोड्यूस किया, लेकिन उतना उसका बिक नहीं रहा था। तो क्या हुआ, इससे बिजनेस लॉस में जाने लग गए। तो अब क्या हुआ, लेकिन एक फॉल्स सेंस था प्रॉस्पेरिटी का, मतलब कि इंटरनली ऐसा हो रहा था कि बिजनेस लॉस में जा रहे थे, पर वो बाहर नहीं दिखा रहे थे कि हम लॉस में जा रहे हैं, बाहर तो बता रहे थे कि हमें बहुत प्रॉफिट हो रहा है, बहुत प्रॉफिट हो रहा है। And what this led to कि जब अमेरिकन्स ने देखा कि भाई हमारी इकोनॉमी तो बढ़िया चल रही है, इतना प्रॉफिट हो रहा है कंपनीज को, तो उन्होंने क्या किया, पैसा लगाना चालू किया स्टॉक्स में कि ये कंपनी अच्छी चल रही है तो हम अगर इसमें पैसा लगाएंगे तो हमें और प्रॉफिट होगा, राइट, कंपनी को प्रॉफिट होगा तो हमें प्रॉफिट होगा। लेकिन उन्हें अंदर की बात नहीं पता थी कि ये सब झूठ बोल रहे थे और एक्चुअली में उनका लॉस हो रहा था। Then what happened is American started buying stock with borrowed money. Basically लोगों ने क्या किया, उन्होंने, उनको ऐसा भ्रम था कि अमेरिकन सोसाइटी बहुत अच्छा कर रही है, राइट। तो उन्होंने बोला कि उन इकोनॉमी बहुत अच्छा कर रही है, तो हम अगर क्विक पैसा कमाना चाहते हैं बिना कुछ काम करे, तो हम अगर इस कंपनी के स्टॉक खरीद लेंगे तो कंपनी बहुत अच्छा काम कर रही है तो उसका प्रॉफिट हमें मिलेगा घर में बैठे बैठाए। तो लोगों ने क्या किया, पैसा बोरो किया, उधार लिया बैंक से इधर उधर से और ये स्टॉक खरीद लिए। फिर इस स्टॉक से के रखने के बाद जो उनको प्रॉफिट मिला उससे उन्होंने और स्टॉक्स खरीद लिए। फिर सडनली, क्योंकि सबको ऐसा लग रहा था कि क्विक पैसा बना लेंगे, अभी अभी ज़रूरत है पैसा लगाने की, फिर तो डबल हो जाएगा फटाक से और हम रईस हो जाएंगे। लेकिन हुआ क्या कि अब हमने देखा शुरू में कि इंटरनली तो इतना अच्छा नहीं चल रहा था, इंटरनली तो सारे बिजनेस लॉस में जा रहे थे। फिर ये क्या हुआ, फाइनली ये जो इंटरनल इश्यूज थे ये बाहर आने लग गए और स्टॉक गिरना चालू हो गए। तो लोगों ने क्या किया, जैसे ही स्टॉक का प्राइस डिक्लाइन होने लगा लोगों ने फटाफट अपने बेचने चालू कर दिए। पर क्योंकि लोगों ने फटाफट अपने स्टॉक बेचना चालू कर दिए तो प्राइस और गिर गया, ठीक है। अब लोगों को लॉस हो गया, मतलब कि उनके उधार लिए हुए पैसे खराब हो गए। अब उनके पास वो पैसे नहीं हैं, मतलब इकोनॉमी में जो पैसे थे, सेविंग्स थी, वो सारी गायब हो गई, क्योंकि it went, है ना, मैंने बैंक से बोरो किए और मैंने यहाँ दे दी, यहाँ गया, अब मेरे पास वापस बैंक को देने के लिए पैसे नहीं है, तो लोग डिफॉल्ट करने लग गए, राइट, जिनसे उन्होंने पैसा लिया था उनको वापस नहीं करने लग गए। अब एक कंट्री की सेविंग्स जो है इस तरीके से उड़ गई और वो बिजनेस ले गए सारे, ठीक है। तो this is what we known is what known as the Great Depression, ठीक है। तो उसके बाद क्या हुआ, the consumers demand for goods was short and अब एक साइक्लिक इफेक्ट होता है। देखो, लो डिमांड थी, है ना, लो डिमांड के कारण प्रोडक्शन लो था, है ना, प्रोडक्शन लो हुआ तो उसके कारण अब देखो, अगर आपकी कंपनी में दस लोग काम करते हैं, ठीक है, और आप सौ यूनिट की चीज़ बनाते हो, सडनली कल को मार्केट में उस सौ यूनिट की वैल्यू नहीं है, लोगों को बस दस यूनिट चाहिए, ठीक है, तो आप क्या करोगे, इन दस लोगों का जो आपने हायर कर रखा है आप उनको निकाल दोगे, right, because you don't need them, तो then you'll you know you'll fire nine people and you'll only keep one, because दस ही की डिमांड है। Then क्या होगा, अगर क्योंकि एम्प्लॉयमेंट कम है, अब ये नौ लोग जो है वो अनएम्प्लॉयड हो गए, और ऐसा एक इकोनॉमी एक कंपनी में नहीं हो रहा है, सारी कंपनी में एक साथ हो रहा है। अब क्योंकि ज़्यादातर लोग अनएम्प्लॉयड हो गए इसलिए इनकम लो हो गई, इनकम लो हो गई तो लोगों के पास पैसा खर्चा करने के लिए नहीं है, क्योंकि लोग अनएम्प्लॉयड है ना ज़्यादातर लोग। तो उसके बाद क्योंकि लोगों के पास इनकम नहीं है तो स्पेंडिंग पावर नहीं है, स्पेंडिंग पावर नहीं है तो फिर वो चीज़ों की जो डिमांड है वो गिरती जा रही है। तो इस साइकिल में फंस कर इकोनॉमी गिरती गई, गिरती गई, गिरती गई, उसको हम कास्केडिंग इफेक्ट बोल रहे हैं कि महामंदी हो गई। Okay, so this is what the Great Depression was. इस टाइम पे हमें रियलाइज हुआ ये बात कि मे बी हमें अब, अभी तक क्या हो रहा था economics में नाइनटीन ट्वेंटीज़ तक, हम इकोनॉमी में सिर्फ माइक्रो economics पढ़ते थे, मतलब लोग सिर्फ उसी चीज़ पे फोकस करते थे कि लोग क्या खरीदना चाह रहे हैं, डिमांड किस चीज़ की है, एक हाउस होल्ड अपना पैसा कहाँ खर्चा करता है, कि अगर एक हाउस होल्ड एक्स अमाउंट कमा रहा है तो वो शॉपिंग पे कितना खर्चा कर रहा है, कार पे कितना खर्चा कर रहा है, घर पे कितना खर्चा खर्चा कर रहा है, एजुकेशन में कितना कर रहा है, बस ये इस चीज़ के ऊपर फोकस किया जाता था। और क्यों इस चीज़ पे फोकस किया जाता था, क्योंकि यही डिटरमाइन करेगा कि कौन सी फैक्ट्री डालें, है ना, क्या चीज़ प्रोड्यूस होगी, ये इसी बात पे डिपेंड करता है ना कि लोग किस पे खर्चा कर रहे हैं। तो ज़्यादातर फोकस माइक्रो economics पे हुआ करता था कि हाउस होल्ड, एक इंडिविजुअल, एक कंपनी कैसे काम करती है, पर कोई भी पूरी इकोनॉमी को नहीं देख रहा था। तो बिकॉज ऑफ ग्रेट डिप्रेशन, क्योंकि ये ग्रेट डिप्रेशन हुआ और हमने देखा कि जब कोई इकोनॉमी को दूर से नहीं देख रहा है कि उसका सिस्टम कैसे चल रहा है, तो ऐसे गंदे तरीके से कोलैप्स होती है। ये होने के बाद इकोनॉमिस्ट को रियलाइज हुआ कि maybe we need to step back and look at the economy as whole, and this was the birth of macro economics. यही मैक्रो economics हम पढ़ने वाले हैं इस पूरे class ट्वेल्थ में। सो, क्या है macro economics? It is the economics branch of economics जो एग्रीगेट इकोनॉमिक वैल्यूज को पढ़ती है, पूरी इकोनॉमी की बात करती है एक साथ। The word macro comes from the Greek word makros, makros which means large. ठीक है, तो ये वर्ड कहाँ से आया है? मैक्रोस वर्ड है, ग्रीक वर्ड, जिसका मतलब होता है लार्ज। सो लार्ज स्केल पे हम बात कर रहे हैं। It studies the economic relationship और issues of an economy as a whole. पूरी इकोनॉमी को एज अ होल मानती है, एक यूनिट मानती है और उस पर काम करती है कि लार्जर स्केल पे क्या हो रहा है। अब हाउस होल्ड से किसी को कोई मतलब नहीं है कि एक मैक्रो economics में मतलब एटलीस्ट कि भाई टोटल कंजम्पशन कितना हो रहा है, टोटल पूरे देश में कितना गेहूं उग रहा है, पूरे देश में लोग कितना गेहूं कंज्यूम कर रहे हैं, इन बातों पर बात होती थी, ना कि एक घर में कितना खाना लगता है इस बात पर। So it looks into principal issues and policies associated with obtaining full employment and enlarging production capacity. So basically aim क्या है, हमने क्या देखा जब ग्रेट डिप्रेशन हुआ था कि क्योंकि लोगों के पास डिमांड डिमांड लो हुई बिकॉज ऑफ स्टॉक मार्केट गिर गया, तो उसके कारण लोगों की नौकरी चली गई, नौकरी लोगों की नौकरी चली गई तो उनके पास स्पेंडिंग पावर नहीं था, तो इसके कारण डिमांड और गिरती गई एंड साइकिल में वो पूरी इकोनॉमी गिर गई। तो मैक्रो economics का ऑब्जेक्टिव क्या होता है? उसका ऑब्जेक्टिव होता है ये देखना कि लोगों को एम्प्लॉयमेंट है कि नहीं है, फुल एम्प्लॉयमेंट, कि देश के ज़्यादातर लोगों के पास जीविका होनी चाहिए, क्योंकि अगर लोगों के पास जीविका नहीं है तो इकोनॉमी नहीं चलेगी, और जो प्रोडक्शन है वो बढ़ता रहे, क्योंकि अगेन आपस में लिंक्ड है ना, अगर ऐसे गिर सकते हैं तो उल्टा बन भी तो सकते हैं कि अगर लोगों को ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट होगी तो उनके पास ज़्यादा पैसा होगा तो वो ज़्यादा चीज़ें खरीदेंगे, तो ज़्यादा डिमांड होगी तो ज़्यादा प्रोडक्शन होगा तो ज़्यादा प्रॉफिट होगा, राइट। सो वो जो ये चक्रा है जो उल्टा गिरा था ग्रेट डिप्रेशन के टाइम में, उसको सीधा कैसे चलाना है, ये मैक्रो economics का काम है। It investigates the principles, problems and policies relating to achievement of full employment, है ना। टोटल सब लोगों के पास एम्प्लॉयमेंट होनी चाहिए, ये उसका काम होता है। और अपनी एक कंट्री की प्रोडक्टिव कैपेसिटी कि वो कितना उत्पाद कर सकती है, कितना चीज़ें और सेवाओं का उत्पाद कर सकती है, कितना पैसा कमा सकती है, कितना प्रॉफिट कर सकती है, ये बढ़े, ये कैपेसिटी बढ़े, फिर चाहे वो नेचुरल रिसोर्सेज ज़्यादा निकले या फिर लेबर्स से ज़्यादा काम कैसे करा सकते हैं, कम पैसों में ज़्यादा काम, या फिर इनोवेशन करना जिससे कि ऐसी चीज़ें ऐसी चीज़ों को मार्केट में लाना जिससे कि कम पैसों में ज़्यादा काम हो जाए। ये सब जो चीज़ें होती है ना, ये सब का ध्यान मैक्रो economics में रखा जाता है। इसीलिए लोग देश का मैक्रो economics पढ़ते हैं ताकि वो ऐसा कुछ कर सके जिससे लोगों की एम्प्लॉयमेंट बढ़े और कंट्री की प्रोडक्शन करने की कैपेसिटी बढ़े, क्योंकि ये बढ़ते रहेंगे तो ही हमारी इकोनॉमी बढ़ती रहेगी। तो ये कॉन्सेप्ट कहाँ से आया था? This came from this book called the general theory of empowerment interest and money, which was, uh, by economist John Keynes. इसीलिए इसे, uh, कीन्स थ्योरी भी कहा जाता है मैक्रो economics को। So macro economics takes top down approach. Top down approach क्या होती है? जब, आ, मान लो घर में, आ, दादा दादी हैं, ठीक है, पापा, चाचा, बुआ, फूफा, चाची, मम्मी और इन सबके बच्चे, ठीक है, ये एक फैमिली स्ट्रक्चर है, है ना। अब अगर मान लो किसी कारण से आपके चाचा का लड़का को बहुत प्रॉब्लम हो रही है, कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है, अगर उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपका कजिन खुद निकाल रहा है तो वो क्या कर रहा है, प्रॉब्लम भी नीचे है और वो नीचे से ही उसे सॉल्व कर रहा है। He is looking at the problem from down कि मैं अपने लेवल पे इसको कैसे सॉल्व कर सकता हूँ। पर अगर इसी प्रॉब्लम को दादा कुछ करके सॉल्व करे तो दैट्स क्या करेंगे, दादा क्या करेंगे, जो भी प्रॉब्लम हो रही होगी उसका सॉल्यूशन ऐसा निकालेंगे जिससे, जैसे मान लो कि कजिन को प्रॉब्लम ये है कि उसको लाउड म्यूजिक नहीं पसंद है, ठीक है, तो जब कजिन अपना खुद का सॉल्व करेगा तो क्या करेगा, वो हेडफोन ले आएगा, है ना, कि मैं हेडफोन लगाता हूँ मुझे सुनाई ही नहीं देगा। पर अगर यही चीज़ अगर दादा को बोले कि दादा इसको प्रॉब्लम हो रही है, आवाज़ की, तो दादा क्या करेंगे, वो सबको बोल देंगे बिल्कुल शांति रखेंगे, कोई आवाज़ नहीं करेगा क्योंकि बेटे को प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है, पोते को उनके प्रॉब्लम हो रही है। तो ये हुई बॉटम अप अप्रोच, प्रॉब्लम को नीचे से देखना कि सिंगल इंडिविजुअल सॉल्यूशन कैसे निकाला जा सकता है, और टॉप डाउन अप्रोचेस कि ऊपर से नीचे क्या चेंजेस लाए जा सकते हैं in a grand scheme of things कि वो प्रॉब्लम जड़ से सॉल्व हो जाए, या वो प्रॉब्लम मतलब उससे डील करने वाले सारे लोगों को ये प्रॉब्लम ना हो। तो जो मैक्रो economics है ना वो टॉप टू बॉटम है, मतलब कि हम इकोनॉमिक साइकिल में चेंजेस लाते हैं ताकि नीचे जो प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व हो जाए। So now let's understand what are economic agents. Agents क्या होते हैं? Agents are people और things that play an active role और to produce a specific effect. मतलब क्या कि जैसे आप बोल सकते हो एक एजेंट वो इंसान है घर में जो कि ड्राइव करता है सबसे इम्पोर्टेंट काम को घर में, या फिर बोल सकते हो कि जिसके होने से ही काम होता है, अगर वो ना हो तो काम ना हो, उसे हम एजेंट बोलते हैं। मेन जो का, जो सबसे ज़्यादा पुश करता है किसी काम को, जैसे उसे एजेंट कहा जाता है। तो इकोनॉमिक एजेंट क्या होगा? इकोनॉमिक एजेंट इज बेसिकली वो यूनिट्स इकोनॉमी की जो आपस में इंटरेक्ट करती है जिससे इकोनॉमी बनती है, उसे हम इकोनॉमिक एजेंट्स बोलते हैं। तो तीन एजेंट्स हैं, प्रोड्यूसर्स, ठीक है, ये वो लोग हैं जो लेबर्स, लेबर लगाते हैं, लेबर या हायर करते हैं, नेचुरल रिसोर्सेज और पैसे और कैपिटल लगा के सामान और सर्विसेज प्रोड्यूस करते हैं। कंज्यूमर्स, उपभोक्ता, ये वो लोग हैं जो ये कम पैदा की हुई चीज़ को फिर कंज्यूम करते हैं। और गवर्नमेंट, गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट इस सिस्टम को मान लो किसी कंटेन करके रखती है कि, आ, एक इकोनॉमी को फंक्शन करने के लिए ज़रूरी है कि उसकी फिक्स्ड एक पॉपुलेशन होगी, हम इस लैंड की बात कर रहे हैं, इन लोगों की बात कर रहे हैं, तो वो आइडेंटिटी जो आती है उस लैंड की वो आती है गवर्नमेंट से, क्योंकि government is the, the unit जो इस, इस, एक कंट्री को बना के रखती है या संभालती है। तो ये तीन जो है, ये तीन जो है इकोनॉमिक एजेंट्स है, ये तीनों मिलकर काम करते हैं तब इकोनॉमी चलती है। So a macro economic analysis regards to the factors of economy as a whole. तो ये क्या बोल रहा है कि मैक्रो economics के हिसाब से पूरी इकोनॉमी, जैसे इंडियन इकोनॉमी है, इंडिया है, इंडिया में जितना भी कुछ लेन देन, प्रोडक्शन, खर्चा, यूज हो रहा है, वो सब एक सिंगल प्रोसेस है। Therefore firms and consumers are considered individual units, मतलब कि सारे कंज्यूमर्स, सारे उपभोक्ता एक माने जाते हैं। तो अगर जैसे मान लो इंडिया में सारे गेहूं के प्रोड्यूसर्स हैं तो वो एक ग्रुप ऑफ ऑल, सारे गेहूं को कंज्यूम करने वाले लोग एक, तो दैट्स योर कंज्यूमर। और दस, द सेंट्रल बैंक और government are regarded as agents, ठीक है। तो बेसिकली क्योंकि गवर्नमेंट और सेंट्रल बैंक क्या करती है, वो एक तरीके से जैसे फॉर एग्जांपल दो व्हील हैं, अगर दोनों व्हील को आप ऐसे चलाओ तो क्या उसके ऊपर आप सामान रख सकते हो? क्या वो साथ में व्हील एक डायरेक्शन में जाएगा? नहीं जाएगा, अपने अपने हिसाब से चला जाएगा, राइट। पर अगर उन दोनों व्हील के बीच में से आप एक डंडा निकालोगे, उसको एक, एक फिक्स्ड यू नो स्पेस दोगे कि आपको इस स्पेस में काम करना है, तो वो दोनों व्हील एक साथ चलेंगे सीधे सीधे, एंड then फिर उसको उससे आप गाड़ी बना सकते हो, राइट। तो वैसे ही कंज्यूमर्स एंड प्रोड्यूसर्स मान लो व्हील्स हैं, तो उनको जो गाड़ी का एक्सेल है उसको हम गवर्नमेंट बोल सकते हैं, क्योंकि उसके वो मेक श्योर करता है सेंट्रल बैंक और जो गवर्नमेंट है वो मेक श्योर करती है कि इकोनॉमी स्मूथली चलती है। So these are the economic agents. Economic units और इकोनॉमिक एजेंट्स आर इंडिविजुअल्स और इंस्टीट्यूशंस, है ना। Example is manufacturer, service provider, okay, क्योंकि ये डिसाइड करते हैं, आ, ये providers who choose what and how much the produce is based on consumer who decide what they want, ठीक है। जो प्रोड्यूसर्स है वो डिसाइड करते हैं कि क्या चीज़ कितनी पैदा होगी और किस प्राइस में बिकेगी, डिपेंडिंग अपॉन कंज्यूमर्स कि उन्हें क्या चाहिए, ठीक है। तो एक सॉर्ट ऑफ लाइक का कैपिटलिस्टिक वाला ही फॉर्म है कि कंज्यूमर को जो चाहिए होता है वो गवर्नमेंट वो प्रोड्यूसर्स प्रोड्यूस करते हैं। जिस चीज़ की डिमांड होगी वही पैदा होगा, अगर किसी चीज़ की डिमांड नहीं है तो वो नहीं बिकेगा। Entities such as banks and governments are and corporations drive economic decision such as spending, interest, credit, etc. तो कितने पैसों पर बोरोइंग, मतलब पैसे उधार किस बेसिस पे लिए जाएंगे, कौन ले सकता है, कितना इंटरेस्ट देना होगा, स्टॉक में कहाँ पैसे कौन कैसे लगा सकता है, और क्या होगा, किस डायरेक्शन में इंडियन इकोनॉमी जाएगी, कौन से प्रोड्यूस, कौन सी एरियाज में प्रोडक्शन इंक्रीज करने की ज़रूरत है, डिक्रीज करने की ज़रूरत है, ये सब डिसीजंस ना ये तीनों मिलकर लेते हैं। कौन तीनों? Consumers, producers and the government. Okay, now economic agents are people, legal entities and organizations that play an active role in financial process and have a financial consequences in the market. तो जो भी दूसरी फर्म्स है, मतलब वो कह रहे हैं कि कोई भी अगर ऐसी एंटिटी है, चाहे वो कंपनी हो या या फिर एक एंटिटी हो, ग्रुप ऑफ पीपल हो, जो भी हो, जो कि एक एक्टिव रोल प्ले करते हो, मतलब कि एक्टिवली काम करते हो फाइनेंशियल सिस्टम को चलाने में इन सच अ वे, कुछ इस तरीके से कि जो उनके डिसीजन लिए जाते हैं उसका कोई फाइनेंशियल कॉन्सिक्वेंस हो, मतलब कि अगर वो अपनी काम करने का तरीका चेंज करे तो उससे मार्केट को इम्पैक्ट हो, उन सबको कलेक्टिवली हम इकोनॉमिक एजेंट्स बोल सकते हैं। Economic agent conduct economic interactions, है ना, तो ये एजेंट्स जो है यही मिलके आपस में इंटरेक्ट करते हैं एंड इसी को, इसी के एक्सचेंज ऑफ गुड सर्विसेज को हम, मनी को हम इकोनॉमी बोलते हैं। तो ये जो तीनों एजेंट्स हैं, गवर्नमेंट, प्रोड्यूसर्स एंड कंज्यूमर्स, ये आपस में जब इंटरेक्ट करते हैं और इनके बीच में गुड्स, सर्विसेज और मनी एक्सचेंज होता है, this whole thing is known as an economy according to macro economics. Okay, these agents are interconnected, एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड होते हैं, एक दूसरे को वो इंसेंटिव्स देते हैं। मतलब क्या, कंज्यूमर जो है वो प्रोड्यूसर्स को इंसेंटिव देते हैं कि हम पैसे देंगे अगर आप ये चीज़ हमको दोगे तो। प्रोड्यूसर्स जो होते हैं वो कंज्यूमर को इंसेंटिव देते हैं कि अगर आप हमसे लॉयल रहोगे या तो हम आपको इतना अच्छा प्रोडक्ट इतने कम पैसे में लाएंगे, अगर आप हमारा प्रोडक्ट खरीदोगे तो हमारी कंपनी बढ़ेगी, right. And similarly both of them pay taxes to the government और गवर्नमेंट मेंटेन करती है कि ये कभी कोलैप्स ना हो सिस्टम। तीनों आपस में मिलके एक दूसरे को इंसेंटिव्स देते हैं काम करने के लिए। और मेन ये होता है कि कंज्यूमर के लिए सबसे लोअर प्राइस हो, बेस्ट क्वालिटी। एम ये होता है कि कंज्यूमर को जो चाहिए वो मिले कम से कम प्राइस में, बेस्ट क्वालिटी में, ठीक है, ये उनका एम होता है पूरे इस इकोनॉमी का। According to the standard economic theory, the prime attributes of agent are rationality and self interest. अब ये जो एजेंट हम जिनकी बात कर रहे हैं, ये किस बेसिस पे, उनकी वैल्यूज क्या है, किस बेसिस पे वो काम करते हैं, क्या उनका सोच होता है, तो वो बेसिकली रैशनैलिटी, मतलब कि वो प्रैग्मेटिक होते हैं, प्रैक्टिकल होते हैं कि आ, क्या सही है। मतलब कि आप जैसे बोल सकते हो कि डिमांड तो गन की भी है, बम की भी है, राइट, बट वो मानते हैं गवर्नमेंट की वैल्यू और जो गवर्नमेंट बोलती है कि ये चीज़ें मत बनाओ तो नहीं बनाते। तो that's rationality. And self interest is कि जहाँ तक इकोनॉमी चलती रहे उसके लिए गवर्नमेंट अगर कुछ वैल्यू बोल रही है कि मत करो, ये करो या ये नहीं करो, तो मान लेते हैं। उसके अलावा वो अपने सेल्फ इंटरेस्ट में काम करते हैं प्रॉफिट बढ़ाने को लेकर। तो एक तरीके से एक, एक यू नो सिस्टमैटिक रिलेशनशिप है उनके बीच में। Moving on, and, uh, at the end, economic units और economic agents are individual institution that take financial decisions, है ना। ये वो हैं जो फाइनेंशियल डिसीजंस लेते हैं। They can be consumers who decide what and how much they want to consume. They can be manufacturers or producers who provide, and they can be government, banks, corporation that make e-, economic decisions such as interest to charge and how much to spend and tax rate and credit. तो तीनों को बता दिया उन्होंने कि भाई इकोनॉमिक यूनिट जो एजेंट्स कुछ भी हो सकता है, वो किसी भी प्रकार के कंज्यूमर्स हो सकते हैं जो बताएंगे कि हमें क्या चाहिए, प्रोड्यूसर्स या मैन्युफैक्चरर्स होंगे जो बताएंगे क्या प्रोड्यूस होगा, कहाँ प्रोड्यूस होगा, कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगा, और गवर्नमेंट या बैंक्स हो सकती है जो कि डिसाइड करती है कि इकोनॉमी की, अ, जो जैसे बोल सकते हैं ना ब्लड विच इज़ मनी, वो कैसे फंक्शन करेगा, कितना टैक्स लगेगा, कितना इंटरेस्ट लगेगा, कैसे क्रेडिट लिया जाएगा, ऑल दैट। सो ये तीनों मिलकर इकोनॉमी बनाते हैं according to a macro economist. अब बात करते हैं की कॉन्सेप्ट। मैक्रो economics में हम किन किन चीज़ों की बात करते हैं। रेवेन्यू, रेवेन्यू क्या होता है? जितना सेल हुआ है टोटल, उसमें से जितना पैसा कमाया गया हो एक बिजनेस ने, नॉर्मल बिजनेस ने, over the period is calculated as revenue. ठीक है, रेवेन्यू इज आपने अगर कोई चीज़ बेची तो उसमें जितना आपने पैसा कमाया उसको ऑल टुगेदर रेवेन्यू कहा जाता है। ठीक है, investment expenditure, investment expenditure is वो खर्चा जो प्रोड्यूसर्स और मैन्युफैक्चरर्स करते हैं ताकि उनकी कंपनी और प्रोडक्शन यूनिट और अच्छे से काम कर सके, उस पैसे को इन्वेस्टमेंट कहा जाता है। एक्सपेंडिचर, ठीक, एक्सपेंडिचर मतलब खर्चा करना, इन्वेस्टमेंट मतलब खर्चा करना ऐसी चीज़ों पर। हमने पहले लास्ट क्लास में भी बात करी थी, एक्सपेंड इन्वेस्टमेंट का मतलब है कि पैसा देना पर विद द एक्सपेक्टेशन कि पैसा आपको वापस मिलेगा। तो investment expenditure is when a companies spend money in such a way that they know कि इसके पलट के हमको इसका प्रॉफिट होगा, तो उसे हम एक्सपेंडिचर बोलते हैं। Wage rate, wage rate is कि एक बेसिक रेट जो गवर्नमेंट फिक्स करती है कि भाई कितना एवरेज वे, अ, कमाई होनी चाहिए एक इंसान की जो अपना लेबर बेच रहा है। ठीक है, और वेज लेबर इज बेसिकली वो लेबर जो बेची जा सकती है, तो क्योंकि गवर्नमेंट डिफाइन करेगी ना कि कौन सी, कौन सा काम किया जा सकता है, कौन सा काम नहीं किया जा सकता है, और अगर कोई काम किया जा रहा है तो उसमें कितना अमाउंट देना चाहिए, क्योंकि ये सब फिक्स करने की ज़रूरत है, अदरवाइज लोग तो एक दूसरे को अब्यूज़ करेंगे, या फिर गवर्नमेंट कंट्रोल कैसे करेगी कि कौन सी चीज़ें हो कौन सी चीज़ें ना हो। तो इसके लिए the all that is entrepreneurs होते हैं। एंटरप्रेन्योर्स वो लोग होते हैं जो नया बिजनेस चालू करते हैं। ठीक है, ये वो लोग होते हैं जो मार्केट को देखते हैं और सोचते हैं कि अच्छा ये चीज़ नहीं है मार्केट में और लोगों को इसकी ज़रूरत है, तो मैं क्या कर सकता हूँ कि मैं कम पैसे में लोगों को ये चीज़ प्रोवाइड कर सकूँ, और वो नया बिजनेस खोलते हैं, नया प्रोडक्शन यूनिट खोलते हैं, उसे हम एंटरप्रेन्योर्स बोलते हैं।
तो finally what are the four sectors of macro economics? ठीक है, household, firms, governments and external sector. ठीक है, अब हमने पहले सेक्टर्स पढ़े थे इकोनॉमी के, राइट, प्राइमरी, टर्शरी, सेकेंडरी, वो इकोनॉमी के सेक्टर्स हैं, ये मैक्रो इकोनॉमिक के सेक्टर्स हैं ना, major sector of economy from a macro economic point of view. तो उसमें household, these are basically the consumers जो कंज्यूम करते हैं और जो लेबर प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, फर्म्स ये ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो मैन्युफैक्चरिंग करती है या फिर प्रोडक्शन करती है, गवर्नमेंट है जो लॉ बनाती है, और एक्सटर्नल सेक्टर है everything else that exist around. क्योंकि आपको पता है जैसे अब ग्लोबलाइज वर्ल्ड है तो हमारी इकोनॉमी दूसरी इकोनॉमी से भी रिलेटेड है, राइट, हमारा बैंक दूसरे बैंक से भी रिलेटेड है, दूसरी कंपनीज भी आके पैसा लगाती है हमारी इकोनॉमी में, तो जो एक्सटर्नल सेक्टर्स हैं वो यहाँ पे आते हैं। तो these are the main sectors of Indian और general macro economic economy. Okay, household, household की बात करते हैं तो सेक्टर इंक्लूड सिंगल और group of people who are consumers and members of the society make independent decisions about the consumption and production. क्या बोल रहे हैं वो? हाउस होल्ड क्या होते हैं? House hold is the unit, एक घर जिसमें कुछ लोग रहते हैं और वो लोग इंडिविजुअली अपनी पसंद से डिसाइड करते हैं कि उन्हें क्या चीज़ चाहिए, क्या कंज्यूम करना है, ओके, कितना, और वो डिसीजन जो रहते हैं उस, वो डिसीजन मेंबर्स ऑफ सोसाइटी होते हैं ये, और उनके डिसीजन से प्रोडक्शन होता है। ठीक है, इंडिपेंडेंटली, मतलब कोई उनको बता नहीं रहा है कि तुमको गेहूं ही खाना है, राइस ही खाना है, उनको जो खाना है, जो चाहिए, जो कपड़ा चाहिए, वो इंडिपेंडेंटली डिसाइड करते हैं कि उन्हें क्या चीज़ कंज्यूम करनी है और वो उस डिमांड को लेकर इकोनॉमी में पार्टिसिपेट करते हैं। The sector includes consumers, individuals, families and each and every person of the society. Now let's talk about firms. Firms consist are the sole proprietorship, partnership और कॉर्पोरेशन। ठीक है, अगर दो लोग सोल प्रोप्राइटरशिप मतलब एक इंसान अगर कोई कंपनी चलाता है, पार्टनरशिप मतलब दो जने मिलकर, या फिर कॉर्पोरेशन मतलब बहुत सारे लोग मिलकर अगर कोई कंपनी चलाते हैं तो उसे हम फर्म कहते हैं। People in the household sector make a living by working for these company. तो जो हाउस होल्ड हमने इससे पहले पढ़ा था, जहाँ पे कंज्यूमर्स रहते हैं जो इस, इस इकोनॉमी में प्रोड्यूस की गई चीज़ों को कंज्यूम करते हैं, जिनके डिमांड से चीज़ें बनती है, वो इन फर्म्स में काम करते हैं और अपनी लेबर को सेल कर कर अपनी लेबर को सेल करते हैं, जिससे प्रोडक्शन होता है और उनके बदले उनको वेजेस मिलती है, जिसको देन वो यूज़ करते हैं चीज़ें खरीदने में जो उनको चाहिए। People in a household sector are employed in the firms, है ना, to make a livelihood, make a living. Firms are economic unit, just like households, firms are also economic unit that manufacture goods and services. They utilize and coordinate production factors and carry out production processes. क्या करते हैं तो मेन काम क्या होता है फर्म्स का?
किसी भी चीज़ को प्रोड्यूस करने के लिए हमने क्या बोला था, हमें क्या क्या चाहिए होता है, चार चीज़ें चाहिए होती है, labour, natural resources, we need, uh, पूंजी एंड ह्यूमन रिसोर्स, राइट। तो फर्म बेसिकली क्या करती है, इन चारों चीज़ों को लेती है और प्रोडक्शन प्रोसेस को आगे बढ़ाती है कि इनको चारों को मिलाकर कैसे प्रोडक्शन करना है। वो अलग-अलग चीज़ों के लिए अलग-अलग ऑब्वियसली प्रोडक्ट्स चाहिए होते हैं, तो दैट्स व्हाट, uh, दे डू। और ये ऑब्वियसली हाउस होल्ड सेक्टर को एम्प्लॉय करते हैं और this sector, uh, supervises the GDP investment, ठीक है, कि, uh, जीडीपी मतलब जितना भी पूरी सारी फर्म्स मिलाकर जितना कमाती है उसको हम जो बोलते हैं जीडीपी बोलते हैं एक कंट्री का। तो एक कंट्री में अगर हज़ार फर्म्स है तो वो हज़ारों फर्म टोटल मिलाकर जो कमाती है दैट विल बी जीडीपी। और देन दे विल ऑल्सो, तो यही फर्म्स जो होती है ये फिर उस पैसे को वापस से फर्म में लगाती है, जो प्रॉफिट आता है उसको वापस इन्वेस्ट करती है और फर्म्स को ग्रो करती है। फर्म्स अगर ग्रो करती है तो वो ज़्यादा लोगों को नौकरी देती है, लाइवलीहुड देती है और वो ज़्यादा प्रोडक्शन करती है, इससे वो बढ़ती है। जैसे जैसे फर्म्स एक कंट्री में बढ़ती जाती है वैसी वैसी कंट्री और डेवलप होती जाती है और इकोनॉमिकली प्रॉस्परस हो जाती है। उसके बाद गवर्नमेंट सेक्टर, गवर्नमेंट का प्राइमरी गोल होता है कि वो टैक्स लगाते हैं। उसके अलावा वो जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर की जो ज़रूरत है, डैम्स, रोड, अब जो चीज़ें हो रिसोर्सेज तो एग्जिस्ट करते हैं, राइट। अब जैसे मान लो एक स्टील और आयरन फैक्ट्री है जमशेदपुर में, पर उसको काम करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, राइट। तो इलेक्ट्रिसिटी किसी हाइड्रो पावर प्लांट में या किसी कोल पावर प्लांट में बन रही होगी। अब गवर्नमेंट का काम ये होता है कि कैसे वो इन सब चीज़ों को, जो भी प्रोडक्शन के फैक्टर्स हैं, उनको कैसे इजीली एक्सेसिबल करा सके कि लोग जाके, अब गवर्नमेंट, अ, अ, जो जमशेदपुर है उसकी सिटी एस्टेब्लिश करेगी तभी तो वहाँ लोग आएंगे जो कि वहाँ फिर जमशेदपुर में फैक्ट्री में काम करेंगे, राइट। तो बेसिकली गवर्नमेंट का काम होता है ये देखना कि कंज्यूमर और हाउस होल्ड जो है वो और फर्म की जो भी नीड्स हैं ताकि वो प्रोडक्शन कर सके वो पूरी हो, ये गवर्नमेंट का काम होता है। इसके बदले वो टैक्स लेते हैं, टैक्स से गवर्नमेंट भी चलती है और फिर गवर्नमेंट ये सब काम भी करती है। उसके अलावा वो लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करती है, क्योंकि देखो अगर कंज्यूमर आपको कुछ भी खरीदना है, अगर पूरे देश में मारामारी चल रही है तो फिर आप घर से निकलोगे क्या कुछ खरीदने के लिए, या फिर इंजॉय करने के लिए, टू, टू, टूरिज्म करने के लिए निकलोगे क्या? नहीं निकलोगे अगर आपको पता है कि बाहर यू नो कभी भी, अ, डेथ हो सकती है, बाहर कुछ हो रहा है तो। तो एक इकोनॉमी को प्रॉस्पर करने के लिए शांति चाहिए होती है, तो वो शांति मेंटेन करने के लिए और एक ट्रस्ट बनाने के लिए लोगों में लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करती है। इसके अलावा एडमिनिस्ट्रेशन का काम करती है, स्टेबिलिटी लाती है, ग्रोथ फॉस्टर करती है, रेगुलेटरी गवर्नमेंट करती है। रेगुलेटरी सर्विसेज मतलब कि वो चेक करती है टाइम टू टाइम कि सब कुछ बढ़िया चल रहा है कि नहीं चल रहा है, है ना। कि जो आपने बोला, को, कोई फर्म अगर बोल रही है कि हम ये क्वालिटी की ये चीज़ प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो उसको देखना कि वो सही प्रोड्यूस कर रही है नहीं, या फिर वो लोगों को बराबर सैलरी दे रही है या नहीं, या फिर अगर वो गवर्नमेंट, वो जो फर्म है वो अपना काम करते हुए नेचुरल रिसोर्सेज को ख़राब तो नहीं कर रही है। तो एक तरीके से देखना कि सब कुछ सही चल रहा है, ये काम भी गवर्नमेंट का होता है। The government also finances education, health sector and provides low cost services. उसके अलावा जो हमने बात करी थी कि ह्यूमन कैपिटल होती है, जो हाउस होल्ड जो लेबर बेच रहा है अपने आप को फर्म में, अपनी लेबर बेच रहे हैं, ये लोगों की स्किल डेवलप होती है तब जब वो एजुकेट होते हैं, राइट, तो वो और पैसा कमा सकते हैं। और दूसरी हमने चीज़ देखी थी कि भाई हेल्थ केयर सर्विसेज चाहिए, नहीं तो अगर लोग बीमार होंगे तो काम नहीं कर पाएंगे। तो ये सब जो चीज़ों की ज़रूरत होती है ताकि हमारे देश की एक अच्छी पॉपुलेशन हो जो कि अच्छे से काम कर सके, प्रॉस्पर हो सके, उसके लिए जो भी चीज़ों की ज़रूरत होती है वो गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है। Example is department of transportation, environment protection agency and so on. So these are some examples. उसके बाद फाइनली फॉरेन या एक्सटर्नल सेक्टर है। Foreign sector monitors the export and import. कि अब देखो, हर हमने शुरू में क्लास 11 के फर्स्ट लेक्चर में बात करी थी, देखो कि इकोनॉमीज जो होती है ना स्टेट की, स्टेट नेचुरली नहीं बनती है, है ना, स्टेट्स आर्बिट्ररी पॉलिटिकल आइडेंटिटीज होती है। तो कई सारी स्टेट्स ऐसी हैं जिनके पास बहुत सारे रिसोर्सेज हैं, कई स्टेट्स ऐसी हैं जिनके पास कोई रिसोर्सेज नहीं है, कई स्टेट्स की सिचुएशन ऐसी है कि उनके पास बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी है, जैसे agricultural technology in Israel, right, या फिर हम बोल सकते हैं generally water technology, uh, Middle East में ज़्यादा अच्छी होती है क्योंकि उनके यहाँ पानी की बहुत कमी है, राइट। तो हर एरिया की स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट होती है कि वहाँ पे क्या हो रहा है, तो उस हिसाब से वहाँ पे रिसोर्सेज होते हैं। तो फॉरेन या एक्सटर्नल सेक्टर जो होता है ना, वो ये काम करता है कि जो बहुत सारी इकोनॉमीज है, कुछ, अ, 190 प्लस कंट्रीज है इस दुनिया में, तो उन सब की इंडिविजुअल, इंडिविजुअल इकोनॉमीज है, वो कुछ सेल कर रहे हैं, कुछ कंज्यूम कर रहे हैं, तो उनको जो कनेक्ट करते हैं उसे हम एक्सटर्नल सेक्टर कहते हैं। इसके अलावा फॉरेन कंट्रीज मैंने आपको बताया था कि इन्वेस्टमेंट भी होता है, बाहर की कंट्रीज आके इन्वेस्ट करती है, और फॉरेन सेक्टर में भी एक्सपेंडिचर होता है, एक्सपोर्ट होता है। तो लोगों, जैसे फॉर एग्जांपल अगर दो कंट्रीज़ है वो आपस में डील कर रही है, तो वो एक दूसरे को, हमने ये भी बात करी थी याद है कि करेंसी तो नहीं दे सकती, आप अगर यूएस से कुछ खरीद रहे हो तो आप उसको रुपीज़ दोगे तो वो क्या करेगा, यूएस बोलेगा give me dollars buddy, I don't know what rupees are. तो अब करेंसी तो ऐसे एक्सचेंज नहीं होती है, तो उसके लिए रिजर्व्स होते हैं। तो ये सब जो काम होते हैं ये गवर्नमेंट करती है और ये एक्सटर्नल, अ, सेक्टर का पार्ट होते हैं। जो, जो भी इस इकोनॉमी के बाहर से आ रहा है या जा रहा है, चाहे फिर वो इन्वेस्टमेंट हो, प्रोडक्शन हो, एक्सपोर्ट हो, इंपोर्ट हो, टेक्नोलॉजी हो, कुछ भी हो, वो सब पार्ट होता है एक्सटर्नल सेक्टर का एक इकोनॉमी के लिए। तो ये जो हमने अभी तक पढ़ी ना, ये सारी एक तरीके से आपको मैंने बेस बना दिया है कि मैक्रो economics क्या होता है, ठीक है, क्या-क्या चीज़ें हम पढ़ते हैं। This is the extension of it, इतना ही यही सब पढ़ा जाता है। अगले कुछ चैप्टर्स में, जो अगले 5 चैप्टर्स हैं, उसमें हम छोटे-छोटे जो मैकेनिज्म है, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि भाई करेंसी की वैल्यू कहाँ से आती है, करेंसी डी वैल्यू कैसे होती है, करेंसी रिजर्व क्या होते हैं, राइट, ये सब हमने बात करी थी। तो these are all things that are under processes of macro economy, है ना। तो हम अगले 5 चैप्टर में इन्हीं बे-, इन्हीं कॉन्सेप्ट के बेसिस पे समझेंगे कि दुनिया में जो हमारी इंटरनेशनल ग्लोबल इकोनॉमी है वो कैसे काम करती है। So I hope this was an interesting lecture for you. I hope you learn something. I have a nice day. If you have any questions, please write under the comments and I'll answer in the next class. Have a nice day. Bye.